इस वीडियो में आप डीएलएड चतुर्थ सेमेस्टर के SHAIKSHIK PRABANDHAN AVAM PRASHASAN प्रश्न पत्र, जो कि नवंबर 2020 में डीएलएड 2018 BATCH के समय पूछा गया था, उसका कंप्लीट सॉल्यूशन देखने जा रहे हैं। यदि आप चतुर्थ सेमेस्टर के अन्य सब्जेक्ट्स के पेपर का हल और गणित के संपूर्ण पाठ्यक्रम को डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो इस वीडियो के समाप्त होने के बाद से इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक कर सकते हैं। पहला प्रश्न पूछा गया था, एनसीईआरटी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर एक, दिल्ली में। दूसरा प्रश्न है, पाठ्य सहगामी क्रियाकलाप की विशेषताएं हैं। तो पाठ्य सहगामी क्रियाकलाप उन क्रियाओं को कहते हैं जो कि शिक्षा से हट करके जो भी गतिविधियां आपके स्कूल कॉलेज में कराई जाती हैं, जिसमें आपका पीटी हो गया या फिर शारीरिक रूप से, साहित्यिक रूप से, सांस्कृतिक रूप से जो कुछ भी कार्यक्रम कराया जाता है जिससे आपका सर्वांगीण विकास होता है, उसी को पाठ्य सहगामी क्रियाकलाप कहा जाता है। तो इसमें आप देखेंगे सांस्कृतिक कार्यक्रम, वृक्षारोपण, राष्ट्रीय पर्व, ये सभी आएंगे, यानी कि ऑप्शन नंबर चार उपयुक्त सभी इसका सही उत्तर होगा। तीसरा प्रश्न पूछा गया था, मानवीय प्रबंधन के घटक हैं। ऑप्शन नंबर चार शिक्षक, बच्चे और समुदाय इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या चार पूछा गया था, विद्यालय प्रबंधन में महत्वपूर्ण भूमिका होती है। ऑप्शन नंबर चार उपयुक्त सभी की सही उत्तर होगा। यहाँ पर आपके मन में ख्याल आ सकता है कि प्रधानाचार्य सबसे महत्वपूर्ण होना चाहिए, लेकिन देखिए अगर प्रधानाचार्य समय से आने के लिए सभी को निर्देशित करता है और एक टाइम टेबल सेट कर देता है कि इतने बजे स्कूल खुलेगा और इतने बजे बंद होगा, लेकिन अगर उसमें शिक्षक इंटरेस्ट नहीं लेते हैं या फिर समय से शिक्षक कक्षा में प्रवेश नहीं लेते हैं या फिर बच्चे समय से नहीं आते हैं, तो वहाँ पर देखेंगे कि विद्यालय का जो प्रबंधन है वह पूरी तरीके से प्रभावित होगा। तो सभी का समन्वय जरूरी है, प्रधानाचार्य के साथ साथ शिक्षक का और बच्चों का, तभी एक प्रभावी विद्यालय प्रबंधन हो सकता है। तो चौथे का ऑप्शन नंबर चार उपयुक्त सभी सही उत्तर होगा। पांचवा प्रश्न पूछा गया था, जिला स्तर की सर्वोच्च अकादमिक संस्था है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर एक डाइट सही उत्तर होगा। छठा प्रश्न था, समस्या समाधान का प्रमुख अंग है। देखिए ऑप्शन नंबर टू निर्णयन प्रक्रिया इसका सही उत्तर होगा। बात करेंगे सातवें प्रश्न की, राज्य हिंदी संस्थान कहाँ स्थित है? ऑप्शन नंबर चार वाराणसी सही उत्तर होगा। आठवां प्रश्न था, एनआईओएस की स्थापना हुई थी। एनआईओएस का फुल फॉर्म होता है national institute of open schooling. इसकी स्थापना तीन नवंबर उन्नीस सौ नवासी में की गई थी। ऑप्शन नंबर तीन उन्नीस सौ नवासी इसका सही उत्तर होगा। नौवां प्रश्न था, सूचना का अधिकार विधेयक लोकसभा में कब लाया गया? देखिए ये प्रश्न दो तरीके से पूछा जा सकता है। पहला, लोकसभा में कब लाया गया और दूसरा, लोकसभा से कब पारित हुआ। तो यहाँ पर कब लाया गया की बात हो रही है, तो दिसंबर 2004 में लोकसभा में सूचना का अधिकार विधेयक लाया गया था। अगर यहीं पर पूछा गया था कि पास कब हुआ था, तो मई 2005 में दोनों सदन से ये विधेयक पास हुआ था। लेकिन इस प्रश्न में विधेयक कब लाया गया की चर्चा की गई है, तो ऑप्शन नंबर एक दिसंबर 2004 इसका सही उत्तर होगा। दसवां प्रश्न था, भारत की प्रथम मनोविज्ञान शाला स्थित है। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर टू प्रयागराज में। ग्यारहवां प्रश्न है, बाल गणना पंजिका है, तो ये एक विद्यालयी अभिलेख है। ग्यारहवें का ऑप्शन नंबर एक विद्यालयी अभिलेख सही उत्तर होगा। बारहवां प्रश्न है, प्राकृतिक आपदाएं कितने प्रकार की होती है? प्राकृतिक आपदाएं दो प्रकार की होती हैं, पहला अंतर्जात और दूसरा बहिर्जात। अंतर्जात आपदाएं उनको कहते हैं जो कि धरती के अंदर विभिन्न घटनाओं की वजह से ये आपदाएं आती हैं, और बहिर्जात उनको कहते हैं जो कि धरती के ऊपर विभिन्न घटनाओं जैसे बाढ़ वगैरह की वजह से जो आपदाएं आती हैं उनको बहिर्जात कहा जाता है। ठीक है, तो प्राकृतिक आपदाएं दो प्रकार की होती हैं। बारहवें का ऑप्शन नंबर टू दो सही उत्तर होगा। तेरहवां प्रश्न है, समय सारणी से बचत होती है, तो ऑप्शन नंबर टू समय एवं श्रम दोनों की सही उत्तर होगा। तेरहवें का ऑप्शन नंबर टू। चौदहवां प्रश्न था, साहित्यिक गतिविधि है, ऑप्शन नंबर टू कहानी लेखन इसका सही उत्तर है। पंद्रहवां प्रश्न था, टीईटी का पूरा नाम क्या है? देखिए टीईटी का पूरा नाम होता है टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट और इसी को हिंदी में बोलते हैं शिक्षक पात्रता परीक्षा। ऑप्शन नंबर टू पंद्रहवें का शिक्षक पात्रता परीक्षा सही उत्तर है। बात करेंगे अति लघुत्तरीय प्रश्नों की। सोलहवां प्रश्न पूछा गया था, संस्थागत नियोजन का शाब्दिक अर्थ बताइए। यहाँ पर सिर्फ शाब्दिक अर्थ बोला गया है, आपको परिभाषा नहीं लिखनी है। देखिए संस्थागत नियोजन तीन शब्दों से मिलकर के बना है, पहला संस्थान, दूसरा गत और तीसरा नियोजन। संस्थान यानी कि कोई समूह और गत मतलब उसमें निहित और नियोजन मीन्स योजनाबद्ध तरीके से, यानी कि संस्थागत नियोजन का अर्थ हो जाएगा किसी संस्था या फिर समूह द्वारा निहित योजना बनाना। बात करेंगे सत्रहवें प्रश्न की, समुदाय से आप क्या समझते हैं? तो किसी क्षेत्रीय सीमित भाग को समुदाय कहते हैं जो कि एक दूसरे के सभी अंतःक्रियाओं में सहयोग देते हैं। इसका परिभाषा आप लिख सकते हैं, किसी सीमित क्षेत्र के अंतर्गत सामाजिक जीवन के संपूर्ण संगठन को समुदाय कहा जाता है। अठारहवां प्रश्न था, अभिभावक शिक्षक संघ के दो उद्देश्य बताइए। यहाँ पर पहला उद्देश्य आप लिख सकते हैं विद्यालय तथा समुदाय को निकट लाना और दूसरा विद्यालय के शैक्षिक स्तर को उन्नत बनाना। उन्नीसवां प्रश्न है, विद्यालय के मानव संसाधन कौन-कौन से हैं? तो विद्यालय के प्रमुख मानव संसाधन प्रधानाचार्य, अध्यापक, छात्र और समुदाय होते हैं। बीसवां प्रश्न है, समय सारणी की परिभाषा लिखिए। विभिन्न कक्षाओं, गतिविधियों व विषयों में प्रतिदिन समय विभाजन की योजना ही समय सारणी कहलाती है। यहाँ पर आसान भाषा में आप समझ लीजिए कि स्कूल में जो भी गतिविधियां होनी है सभी को समय निर्धारित कर देना समय सारणी कहलाता है।
इक्कीसवां प्रश्न पूछा गया था, वित्तीय प्रबंधन से आप क्या समझते हैं? तो वित्तीय प्रबंधन के अंतर्गत वित्त यानी कि धन की उपलब्धता तथा इसके सर्वोत्तम प्रयोग पर विचार किया जाता है। इसको ऐसे समझ सकते हैं कि किन किन क्षेत्रों में धन की आवश्यकता है, उसमें प्राथमिकता तय करते हुए सबसे ज़्यादा जिसमें प्राथमिकता होगी उस पर धन व्यय करना और जिसकी प्राथमिकता कम होगी उसको बाद में धन अलॉट करना, यही वित्तीय प्रबंधन कहलाता है। बाईसवां प्रश्न पूछा गया था, प्राकृतिक आपदाओं के नाम बताइए। प्राकृतिक आपदाएं दो प्रकार की होती हैं। पहला अंतर्जात, जो कि जमीन के अंदर धरती में हलचल होने की वजह से आपदाएं आती हैं, जैसे कि भूकंप, भूस्खलन और समुद्री तूफान, ठीक है। बहिर्जात आपदाएं उन आपदाओं को कहते हैं जो कि जमीन के ऊपर आपदाएं प्राकृतिक रूप से आती हैं, जैसे कि बाढ़ हो गया या फिर हिम स्खलन हो गया। इस टाइप की जो भी आपदाएं होंगी वह जो जमीन के ऊपर होंगी उनको बहिर्जात आपदाएं कहते हैं। तेईसवां प्रश्न था, शैक्षिक भ्रमण के दो महत्व बताइए। शैक्षिक भ्रमण एक पाठ्य सहगामी क्रिया है जिसके अंतर्गत विभिन्न स्थलों का भौतिक रूप से निरीक्षण शिक्षकों के देखरेख में कराया जाता है। इसमें शैक्षिक भ्रमण के दो महत्व आप लिख सकते हैं कि इसमें जो ज्ञान प्राप्त होता है वह बहुत ही स्थायी होता है क्योंकि प्रत्यक्ष रूप से अभ्यर्थी इसमें भाग लेते हैं। दूसरा, शैक्षिक भ्रमण की मदद से अभ्यर्थियों में उत्सुकता जाहिर की जा सकती है नए नए चीज़ों को जानने के लिए। चौबीसवां प्रश्न है, विद्यालय का हृदय किसे कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर होगा पुस्तकालय को विद्यालय का हृदय कहा जाता है। पच्चीसवां प्रश्न है, विद्यालय संगठन का क्या उद्देश्य है? तो विद्यालय के संगठन में सभी सदस्य आएंगे, जैसे कि शिक्षक, छात्र, प्रधानाध्यापक, समुदाय। तो विद्यालय संगठन का उद्देश्य ये होता है कि समुदाय में सभी को शिक्षा के प्रति जागरूक किया जाए और परिवार को जागरूक करते हुए ऐसे परिवार को चिन्हित किया जाए जो कि अपने बच्चों को विद्यालय नहीं भेजते हैं, उनको भी प्रेरित किया जाए कि विद्यालय में बच्चों को भेजें। तो ये कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स आप लिख सकते हैं। छब्बीसवां प्रश्न है, लर्निंग कॉर्नर से क्या समझते हैं? लर्निंग कॉर्नर से तात्पर्य ऐसे स्थान से होता है जो कि छात्रों को सीखने में सहायता प्रदान करता है और वहाँ पर शिक्षण अधिगम से संबंधित सभी सामग्री सुव्यवस्थित और क्रमबद्ध तरीके से रखी रहती है। सत्ताईसवां प्रश्न है, मीना मंच का क्या उद्देश्य है? तो मीना मंच का प्रमुख उद्देश्य बालिकाओं के शिक्षा पर जोर देना है तथा लिंग भेद को पूरी तरीके से मिटाना है, यानी कि बालिकाओं के लिए भी समान अवसर उपलब्ध कराना, साथ ही किशोरियों में यानी कि लड़कियों में नेतृत्व की क्षमता और सहयोग की क्षमता का विकास करना, ये कुछ प्रमुख उद्देश्य हैं मीना मंच के। अट्ठाईसवां प्रश्न है, प्रयोगशाला के महत्व पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। प्रयोगशाला के महत्व के बारे में आप लिख सकते हैं कि यहाँ पर छात्र करके सीखते हैं और जो चीज़ें करके सीखी जाती हैं उनका जो ज्ञान होता है वह स्थायी होता है, ठीक है। दूसरा आप लिख सकते हैं कि प्रयोगशाला में किया गया कार्य रुचिकर एवं प्रभावशाली होता है।
उनतीसवां प्रश्न पूछा गया था, ग्राम शिक्षा समिति क्या है? तो यह एक संगठन होता है जिसका अध्यक्ष जो होता है ग्राम प्रधान होता है। इस संगठन का प्रमुख कार्य ये होता है कि विद्यालय के भवन निर्माण एवं विद्यालय के प्रगति में योजनाओं और सजेशंस को जिला पंचायत को परामर्श के रूप में दिया जाता है। तीसवा प्रश्न पूछा गया है, विद्यालय अभिलेख के प्रकार बताइए। तो विद्यालय अभिलेख के प्रकार आप लिख सकते हैं, पहला सामान्य अभिलेख, दूसरा अध्यापकों से संबंधित अभिलेख, तीसरा विद्यार्थियों से संबंधित अभिलेख, चौथा उपकरण संबंधी अभिलेख और पांचवा वित्तीय अभिलेख। बत्तीसवां प्रश्न है, राज्य स्तर पर कार्य करने वाले किन्हीं दो अभिकरणों पर संक्षिप्त टिप्पणी कीजिए। देखिए, राज्य स्तर पर कई अभिकरण कार्य करते हैं, जैसे कि एस सी आर टी, दूसरा आप लिख सकते हैं राज्य हिंदी संस्थान वाराणसी, तीसरा मनोविज्ञानशाला इलाहाबाद, चौथा परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय इलाहाबाद। इसमें से दो पर आपको टिप्पणी करने की बात बोली गई है। तो एस सी आर टी के बारे में आप लिख सकते हैं कि इसका मुख्यालय लखनऊ में है और राज्य स्तर में शिक्षा की गुणवत्ता और उनके लिए विभिन्न योजनाबद्ध तरीके से चीज़ों को लागू करने के लिए एस सी आर टी उत्तरदायी होता है। और परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय के बारे में लिख सकते हैं कि राज्य स्तर पर जो भी शिक्षकों की भर्ती के लिए लिखित परीक्षा का आयोजन किया जाता है वह परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय के द्वारा ही कराया जाता है। इसके अलावा शिक्षक पात्रता परीक्षा और डीएलएड जैसे कोर्सेज में ट्रेनिंग सकुशल संपादित करने की जिम्मेदारी भी परीक्षा नियामक प्राधिकारी की होती है और इसका मुख्यालय इलाहाबाद प्रयागराज में है। बात करेंगे तैंतीसवें प्रश्न की, भारत में सूचना के अधिकार पर संक्षिप्त टिप्पणी कीजिए। दिसंबर 2004 में लोकसभा में सूचना के अधिकार विधेयक को लाया गया था और संसद के दोनों सदनों से मई 2005 में ये पारित हो गया था और भारतवर्ष में 12 अक्टूबर 2005 से ये पूरे देश भर में लागू हो गया। इस सूचना के अधिकार के अंतर्गत कोई भी जनमानस सरकार से सरकारी विभाग की जानकारियां मांग सकता है। जब आप सूचना के अधिकार के तहत आवेदन करेंगे तो अधिकतम 30 दिनों के अंदर आपको जानकारी दे दी जाएगी और इसमें जो जानकारी देने के लिए जो आवेदन करेंगे उसके लिए दस रुपये प्रति आवेदन शुल्क लिया जाता है। वहीं इसमें जो सूचना दी जाएगी वह ए फोर साइज पेपर पर या फिर सी डी के रूप में या फिर अन्य किसी माध्यम से जिसमें आप मांगेंगे उसके माध्यम से सूचना दी जा सकती है। लेकिन अगर आप सीडी के माध्यम से सूचना मांगेंगे तो प्रत्येक सीडी पचास रुपये आपको अतिरिक्त चार्ज देना होगा। अगर आप सूचना से संतुष्ट नहीं हैं तो इसके खिलाफ प्रथम अपील भी कर सकते हैं, जिसके आवेदन के अधिकतम 45 दिन के अंदर आपको सूचना दी जाती है। और अगर सूचना मिलने में विलंब हो रहा है तो प्रतिदिन ढाई सौ रुपया जन सूचना अधिकारी पर चार्ज किया जाता है और अधिकतम ये 25 लाख रुपए तक हो सकती है। अगर आप प्रथम अपील के बाद दिए गए सूचना से भी संतुष्ट नहीं है तो आपको अधिकार है कि आप दूसरी बार भी अपील कर सकते हैं और अधिकतम 90 दिनों में आपको अपील करना होता है। अगला प्रश्न है, शिक्षकों के विद्यालय के प्रति क्या कर्तव्य हैं? देखिए, विद्यालय में शिक्षक समय से पहुँचे और प्रत्येक कक्षा में वह समय से एंट्री ले, निर्धारित समय में पाठ्यक्रम को पूरा करे, विद्यालय के नियमों, विनियमों तथा निर्देशों का पालन करे, बच्चों की कक्षा में नियमित उपस्थिति सुनिश्चित कराए। ये कुछ महत्वपूर्ण कर्तव्य आप लिख सकते हैं। पैंतीसवां प्रश्न है, अध्यापक डायरी से क्या अभिप्राय है? तो शिक्षक डायरी वर्ष भर के शिक्षकों के कार्यों का विवरण होता है, जिसके माध्यम से प्रधानाध्यापक को शिक्षक तथा छात्रों की कार्यकुशलता का ज्ञान हो जाता है। यहाँ पर शिक्षण अधिगम की व्यवस्था और शिक्षकों की कार्य कुशलता व दक्षता वृद्धि करने के लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण साधन होता है। एक तरीके से आप कह सकते हैं कि शिक्षक डायरी जो शिक्षक साल भर उसने मेहनत किया है, उसका पूरा एक तरीके से दर्पण के रूप में उस डायरी में मेंशन किया गया होता है। छत्तीसवां प्रश्न है, समय तालिका की उपयोगिता का वर्णन कीजिए। समय तालिका यानी समय सारणी के उपयोग से विद्यालय के कार्य को सुचारू रूप से चलाया जा सकता है। दूसरा, छात्रों में अध्ययन के प्रति उत्साह उत्पन्न किया जा सकता है, क्योंकि समय समय पर विभिन्न मतलब एक ही इस दिन में सभी सब्जेक्ट्स को समय तालिका के अनुसार पढ़ाए जाने से सभी सब्जेक्ट्स के बारे में उनको थोड़ा बहुत ज्ञान होगा और वो उनमें इंटरेस्ट धीरे धीरे विकसित होगा। आप अगला लिख सकते हैं, समय तथा ऊर्जा की बचत होती है। अगला लिख सकते हैं, कार्य कुशलता वृद्धि होती है। और इसके अलावा प्रत्येक विषय एवं क्रिया पर विशेष रूप से ध्यान दिया जा सकता है समय सारणी के उपयोग के माध्यम से। सैंतीसवां प्रश्न है, शैक्षिक गतिविधियों से क्या अभिप्राय है, सोदाहरण स्पष्ट कीजिए। तो शैक्षिक गतिविधियां उन सभी गतिविधियों को कहा जाता है जो कि शिक्षा से संबंधित हैं। आप देखेंगे कि जो अन्य गतिविधियां होती हैं शिक्षा से हट करके, उनका भी मुख्य उद्देश्य शिक्षक द्वारा बच्चों के सर्वांगीण विकास पर फोकस करना होता है। तो जो भी गतिविधियां शिक्षा से संबंधित होती हैं उनको शैक्षिक गतिविधि के नाम से जाना जाता है। अड़तीसवां प्रश्न पूछा गया था, विद्यालय प्रबंध समिति के अधिकार एवं कर्तव्य बताइए। पहला आप लिख सकते हैं, विद्यालय की आवश्यकताओं का पता लगाना। दूसरा, विद्यालय के आसपास के एरिया में 6 से 14 वर्ष के बालकों का नामांकन हुआ है या नहीं, इसको देखना, और अगर नहीं हुआ है तो सभी का अनिवार्य रूप से विद्यालय में प्रवेश दिलाना। इसके अलावा आसपास के निःशक्त विशेष आवश्यकता वाले बच्चों की पहचान करना। और उसके अलावा आप लिख सकते हैं विद्यालय के अध्ययनरत बच्चों की शैक्षिक स्तरों पर चर्चा करना। ये कुछ महत्वपूर्ण अधिकार एवं कर्तव्य हैं। उनतालीसवां प्रश्न है, विद्यालय में खेल के मैदान का क्या महत्व है, समझाइए। विद्यालय में खेल के मैदान उपस्थित होने से विद्यालय में छात्रों के शारीरिक विकास में सहायता मिलती है। दूसरा, पाठ्य सहगामी क्रियाओं के आयोजन हेतु स्थान उपलब्ध हो जाता है। तीसरा, बालकों को खेल के मैदान में प्रतिभा दिखाने हेतु तैयार करने के लिए स्थान मिल जाता है। और ऐसे ही महत्वपूर्ण आप क्रियाकलाप जो विद्यालयों में किए जाते हैं उनको लिख सकते हैं। चालीसवां प्रश्न पूछा गया था, जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान जिसे डायट बोलते हैं की स्थापना के उद्देश्य एवं प्रमुख कार्य बताइए। डायट के स्थापना का उद्देश्य ये था कि सेवाकालीन या फिर सेवा पूर्व जो भी शिक्षक होंगे उनको ट्रेनिंग प्रोवाइड कराना। दूसरा, जिले में शिक्षा की गुणवत्ता को ऊंचा उठाना, तीसरा शिक्षा में नवाचार को बढ़ावा देना और चौथा शिक्षा का सार्वजनिकरण करना, ये कुछ प्रमुख उद्देश्य थे डाइट के स्थापना के। और इनके कार्य के बारे में आप लिख सकते हैं कि यह जिले में उपस्थित विभिन्न विद्यालय या फिर जो ट्रेनिंग स्कूल होते हैं शिक्षकों के लिए, उनको मार्गदर्शन प्रोवाइड कराने का कार्य करता है। इसके अलावा जिले में प्रौढ़ शिक्षा को भी बढ़ावा इसके द्वारा दिया जाता है और अनौपचारिक शिक्षा के लिए क्या कुछ महत्वपूर्ण आवश्यकता है उस पर भी विचार किया जाता है। साथ ही जिले में शिक्षा की गुणवत्ता के मूल्यांकन का भी प्रमुख कार्य डाइट का ही होता है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण कार्य आप लिख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आपके इस प्रश्न पत्र का कंप्लीट सॉल्यूशन हो चुका है। आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट्स के माध्यम से जरूर बताइएगा। साथ ही चतुर्थ सेमेस्टर के अन्य सब्जेक्ट्स के पेपर के कंप्लीट सॉल्यूशन देखने और चतुर्थ सेमेस्टर के गणित के पूरे पाठ्यक्रम को डिटेल में पढ़ने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को जरूर चेक करें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।